हेलो दोस्तों, आपका AG study YouTube channel में स्वागत है। आज हम लोग महात्मा गाँधी जी के जीवन से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। तो चलिए आज का सेक्शन शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, महात्मा गाँधी का जन्म कब हुआ था? तो महात्मा गाँधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था। महात्मा गाँधी का जन्म 2 अक्टूबर अठारह सौ उनहत्तर को हुआ था गुजरात के पोरबंदर में। गुजरात के पोरबंदर में कहाँ हुआ था? तो गुजरात के पोरबंदर में हुआ था महात्मा गाँधी का जन्म। अब दूसरा प्रश्न हम देखते हैं। दूसरा प्रश्न है, महात्मा गाँधी ने चम्पारन सत्याग्रह कब शुरू किया था? तो महात्मा गाँधी ने चम्पारन सत्याग्रह 1917 ईस्वी में किया था। ये चम्पारन सत्याग्रह किस राज्य में किया था? तो यह बिहार राज्य में। राज्य पूछेगा तो कहाँ है? बिहार राज्य। चम्पारन सत्याग्रह किस राज्य में किया था? बिहार राज्य में। कब किया था? 1917 ईस्वी में। महात्मा गाँधी ने चम्पारन सत्याग्रह कब शुरू किया था? तो 1917 ईस्वी में बिहार राज्य में। अगला प्रश्न है, महात्मा गाँधी ने खेड़ा सत्याग्रह कब शुरू किया था? तो महात्मा गाँधी ने खेड़ा सत्याग्रह 1918 ईस्वी में किया था। यह किस राज्य में किया था? तो यह गुजरात में। यह किस खेड़ा सत्याग्रह किस राज्य में किया था? तो गुजरात में। गुजरात में खेड़ा सत्याग्रह महात्मा गाँधी ने गुजरात में खेड़ा सत्याग्रह किया था। यह कर वसूली के विरुद्ध में किया गया था। यह अंग्रेजों द्वारा अधिक से अधिक कर लगाया जा रहा था, उसके विरोध में खेड़ा सत्याग्रह किया गया था। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या चौथा, महात्मा गाँधी ने खिलाफत आन्दोलन कब शुरू किया था? महात्मा गाँधी ने खिलाफत आन्दोलन, तो महात्मा गाँधी ने खिलाफत आन्दोलन 1919 ईस्वी में किया था। यह मुस्लिमों द्वारा किया गया आंदोलन था। किसके द्वारा? मुस्लिमों द्वारा। इसमें महात्मा गाँधी ने मुस्लिमों का साथ दिया था। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या चौथा, पाँच चौथा पाँच पांचवा प्रश्न है, महात्मा गाँधी ने असहयोग आंदोलन कब शुरू किया था? पांचवा प्रश्न, महात्मा गाँधी ने असहयोग आंदोलन कब शुरू किया था? तो महात्मा गाँधी ने असहयोग आंदोलन 1920 ईस्वी में किया था। कब किया था? 1920 ईस्वी में। यह यह अंग्रेजी सामानों का बहिष्कार करने के लिए किया गया था। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या छठवां। छठवां प्रश्न है, महात्मा गाँधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन कब शुरू किया था? तो महात्मा गाँधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन उन्नीस सौ तीस ईस्वी में किया था। महात्मा गांधी ने सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 ईस्वी में किया था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सातवां, महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन कब शुरू किया था? तो महात्मा गांधी ने भारत छोड़ो आंदोलन 9 अगस्त 9 अगस्त 1942 को, 9 अगस्त 9 अगस्त 9 9 अगस्त 1942 को शुरू किया था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या सातवां, प्रश्न संख्या आठवां, महात्मा गांधी की माता का क्या नाम था? तो महात्मा गांधी की माता का नाम पुतलीबाई था। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या नौवां, महात्मा गांधी की पत्नी का क्या नाम था? तो महात्मा गांधी की पत्नी का नाम कस्तूरबा_गाँधी था। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या दसवां, महात्मा गांधी के पिता का क्या नाम था? तो महात्मा गांधी जी के पिता का नाम करमचंद्र गांधी था। प्रश्न संख्या ग्यारहवां, महात्मा गांधी जी ने राष्ट्रपिता, महात्मा गांधी जी को राष्ट्रपिता सबसे पहले किसने कहा था? तो महात्मा गांधी जी को सबसे पहले राष्ट्रपिता सुभाष चंद्र बोस ने कहा था। उन्होंने चार जून उन्नीस सौ, चार जून उन्नीस सौ बयालीस को, चार जून उन्नीस सौ बयालीस को, चार जून, सॉरी माफ़ कीजिएगा, चार जून उन्नीस सौ चौवालीस को, चार जून उन्नीस सौ चौवालीस को सुभाष चंद्र बोस ने सिंगापुर से रेडियो से एक संदेश प्रसारित करते हुए उन्होंने उस रेडियो संदेश में महात्मा गांधी को राष्ट्रपिता बोला था। प्रश्न संख्या बारहवां है, महात्मा गांधी जी ने अपना राजनीतिक गुरु किसे बनाया था? तो महात्मा गांधी ने अपना राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले को बनाया था। गोपाल कृष्ण गोखले जी को अपना राजनीतिक गुरु महात्मा गांधी ने बनाया था। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या तेरहवां, महात्मा गांधी जी को भारतीय राजनीति का बच्चा किसने कहा था? तो महात्मा गांधी जी को भारतीय राजनीति का बच्चा एनी बेसेंट ने कही थी। एनी बेसेंट ने महात्मा गांधी को भारतीय राजनीति का बच्चा कही थी। प्रश्न संख्या है चौदहवां, महात्मा गांधी जी को महात्मा की उपाधि सर्वप्रथम किसने दी थी? तो महात्मा गांधी जी को महात्मा की उपाधि सबसे पहले रविंद्रनाथ टैगोर ने दिए थे, रविंद्रनाथ टैगोर। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या पंद्रहवां, महात्मा गांधी जी को मलंग बाबा किसने कहा था? तो महात्मा गांधी जी को मलंग बाबा खान अब्दुल गफ्फार खान ने कहा था। महात्मा जी को, महात्मा गांधी जी को मलंग बाबा किसने कहा था? तो मलंग बाबा खान अब्दुल गफ्फार खान ने कहा था। प्रश्न संख्या अगला सोलहवां, महात्मा गांधी जी को बापू सर्वप्रथम किसने कहा था? तो सबसे पहले महात्मा गांधी जी को बापू की उपाधि सरोजिनी नायडू ने दी थी, सरोजिनी नायडू ने। प्रश्न संख्या सत्रहवां है, महात्मा गांधी जी ने सत्याग्रह आंदोलन का प्रयोग सबसे पहले किस देश में किए थे? तो महात्मा गांधी जी ने सत्याग्रह आंदोलन का सबसे पहला प्रयोग दक्षिण अफ्रीका में की थी, जिसमें उनको सफलता भी मिली थी। इस आंदोलन में उन्हें दक्षिण अफ्रीका में सफलता भी मिली थी। अगला प्रश्न हम प्रश्न संख्या अठारहवां देखते हैं। अठारहवां प्रश्न है, महात्मा गांधी जी को अंग्रेजों द्वारा कौन सी उपाधि दी गई थी? तो महात्मा गांधी जी को अंग्रेजों द्वारा केसर ए हिंद की उपाधि दी गई थी। क्यों दी गई थी? क्योंकि महात्मा गांधी ने द्वितीय विश्व युद्ध में ब्रिटेन का साथ दिया था और जिसमें कई भारतीयों को युद्ध लड़ने के लिए प्रेरित किया था। इस इस खुशी में अंग्रेजों ने उन्हें केसर ए हिंद की उपाधि दी थी। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या उन्नीसवां, महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत कब वापस आए थे? तो महात्मा गांधी जी दक्षिण अफ्रीका से भारत 9 जनवरी 9 जनवरी 1915 को भारत वापस आए थे। कब आए थे? 9 जनवरी 1915 को। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या बीसवां, प्रश्न संख्या बीसवां, अंग्रेजों द्वारा भारत में रोलेट एक्ट काला कानून कब पारित किया गया था? अंग्रेजों द्वारा भारत में रोलेट एक्ट, जिसे काला कानून के नाम से भी जाना जाता है, कब लागू किया गया भारत में? तो मार्च 1919 में, मार्च 1919 में लागू किया गया, जिसके द्वारा बिना बिना वकील, बिना दलील के भी किसी भी व्यक्ति को बिना कारण बताए हुए उसे कहीं से भी गिरफ्तार कर लिया गया जाता था। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या इक्कीसवां, प्रत्येक वर्ष भारतीय प्रवासी दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष प्रवासी भारतीय दिवस 9 जनवरी को मनाया जाता है। 9 जनवरी को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि महात्मा गांधी ने दक्षिण अफ्रीका से भारत वापस 9 जनवरी उन्नीस सौ नौ जनवरी नौ जनवरी उन्नीस सौ पंद्रह को आए थे। 9 जनवरी 1915 को आए थे। इसी इसी दिन प्रवासियों को योगदान पर प्रवासियों के योगदान को याद करते हुए प्रत्येक वर्ष 9 जनवरी को प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या इक्कीसवां, सॉरी, प्रश्न संख्या बाईसवां, महात्मा गांधी जी की हत्या कब हुई थी? तो महात्मा गांधी जी की हत्या 30 जनवरी 1948 में हुई थी। कहाँ हुई थी? बिरला हाउस में। कहाँ हुई थी? बिरला हाउस। महात्मा गांधी जी की हत्या बिरला हाउस, नई दिल्ली।
बिरला हाउस नई दिल्ली में हुई थी। बिरला हाउस नई दिल्ली, तीस जनवरी 1948 को। अगला प्रश्न है प्रश्न संख्या तेईसवां, महात्मा गांधी जी की हत्या किसने की थी? तो महात्मा गांधी जी की हत्या नाथूराम गोडसे ने की थी। नाथूराम गोडसे ने बैरेट पिस्तौल से, बैरेट पिस्तौल से महात्मा गांधी जी की हत्या नाथूराम गोडसे ने की थी। प्रश्न संख्या चौबीसवां, महात्मा गांधी जी की समाधि कहाँ है? तो महात्मा गांधी जी की समाधि राजघाट में है। कहाँ है? राजघाट में। इसी के साथ आज का आ, समा वीडियो यहीं पे समाप्त होता है। आपने इस वीडियो को पूरा देखा इसलिए आपको thanks for watching this video, धन्यवाद। यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक सब्सक्राइब करना न भूलें। धन्यवाद।